कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का चौदहवां पाठ, Kahan Se Aaya Kisne Pakaya. यहाँ पर चित्र के द्वारा वेणु का परिवार और रानी का परिवार दिखाया गया है। इसमें वेणु की पत्नी बच्चे को नहला रही है और वेणु झाड़ू लगा रहा है। दूसरे चित्र में वेणु, उसकी पत्नी और उसकी बच्ची तीनों साथ-साथ मिलकर खाना खा रहे हैं। तीसरे चित्र में वेणु की बेटी साइकिल चला रही है और वेणु और उसकी पत्नी साथ-साथ बैठकर अखबार पढ़ रहे हैं। अब देखते हैं रानी का परिवार। रानी की मम्मी खाना पका रही हैं। उसके बाद रानी खाना परस रही है और रानी के पापा और रानी का भाई दोनों खाना खा रहे हैं। तीसरे चित्र में रानी अपनी मम्मी के साथ पानी भर कर ला रही है और रानी के पापा अखबार पढ़ रहे हैं। अब बताओ, दोनों परिवारों में कौन किस तरह के काम कर रहा है? क्या तुम्हारा परिवार इन दोनों में से किसी एक परिवार जैसा है? यदि हाँ, तो किसके जैसा? तुम्हारा परिवार उस परिवार से कैसे मिलता है? और यदि नहीं मिलता तो अपने परिवार के बारे में बताओ। क्या तुम्हारे घर में सब एक साथ खाना खाते हैं? यदि नहीं तो क्यों? सबसे आखिर में खाना कौन खाता है? खाना बनाने में कौन मदद नहीं करता और क्यों? अब एक तालिका बनाओ। यहाँ कुछ काम बताए गए हैं। तुम्हारे घर में और तुम्हारे एक दोस्त के घर में इन कामों को कौन-कौन करता है, पता लगाओ और लिखो। कुछ काम तालिका में और जोड़ सकते हो, जैसे काम खाना बनाना तुम्हारे घर में कौन करता है और तुम्हारे दोस्त के घर में कौन करता है। इसी तरह से काम है बाजार से सामान खरीदना, झाड़ू लगाना, बर्तन साफ करना, पानी भरना। इनमें तुम अपनी मर्जी से और काम भी जोड़ सकते हो। अब ये बताओ, घर में ज़्यादा काम कौन करता है? तुम्हारे घर में और तुम्हारे दोस्त के घर में। जो खाया Kahan Se Aaya. यहाँ कुछ खाने पीने की चीज़ों के नाम बताए गए हैं। जो चीज़ें हम पेड़ पौधों से लेते हैं उन पर हरे रंग का निशान लगाओ। जो चीज़ें हमें जानवरों से मिलती हैं उन पर लाल रंग का निशान लगाओ।
रिक्त स्थान में कुछ नाम भी जोड़ो। चीज़ों के नाम हैं शहद, हल्दी, मछली, रिक्त स्थान, मक्का, दूध, नींबू, रिक्त स्थान, पालक, आलू, अजवाइन, रिक्त स्थान, अंडा, मांस, केला, रिक्त स्थान, टमाटर, प्याज, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। जब तुम बीमार होते हो तो क्या पेड़ पौधों से मिलने वाली चीज़ों को दवाई के रूप में लेते हो? कब और कौन-कौन सी चीज़ें लेते हो बताओ? जैसे चोट लगने पर या पेट दर्द होने पर, खांसी के लिए, दांत दर्द होने पर। यहाँ चार टोकरी दी गई हैं। एक है फूल की टोकरी, एक पत्ते की टोकरी, एक है फल की टोकरी और एक है पौधे का कोई और हिस्सा। यहाँ पर कुछ चीज़ों के नाम भी दिए गए हैं। चीज़ों का सही टोकरी से मिलान करो, जैसे कचनार के फूल, ये आएगा फूलों की टोकरी में। और चीज़ें हैं अदरक, आम, आंवला, चने, कटहल, पालक, कमल ककड़ी, सहजन की फली, कड़ी पत्ता, मूली, गाजर, सरसों, आलू, केला। Kahan Se Aaya Kisne Pakaya. अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्य पुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ।